हेलो ऑल सो आज हम लोग एक और प्रॉब्लम लेके आते हैं। जैसे कल मैंने डिस्कस किया था सी एस सी एल के तरह, उसी तरह से जैसे मैंने कहा था कि उसके लिए आपको रेडियस रेशियो पढ़ना है, है ना, तो वैसा ही एक है कि रेडियस रेशियो के पहले आप जो है Edge Length और रेडियस कैसे निकालते हैं, है ना, किसी भी BCC हो या FCC हो उसका रेडियस जो है या और Edge Length कैसे निकालते हैं ना, कि इससे रिलेटेड एक प्रॉब्लम है, आ, वो प्रॉब्लम मैं आपको सॉल्व कर दूंगा जो कि आपका IIT-JAM 2020 में पूछा है वो, ठीक है, वो आपका जैम 2020 में पूछा है। मैं एग्जैक्टली प्रॉब्लम में हमको मतलब पूरा उसका नरेशन याद नहीं है, बट प्रॉब्लम क्या था वो, वो क्वेश्चन में पूछ रहा था कि सी C60 जो है, है ना, ये मॉलिक्यूल अरेंज है, ठीक है, ये कैसे अरेंज है, तो ये FCC फॉर्म में अरेंज्ड है, ठीक है, क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस के बाद ये C60 जो है आपका FCC में अरेंज्ड है, और इसका दिया हुआ था Edge Length जो है वो 14.14 था, है ना, इतना एंगस्ट्रम था, 14.14 एंगस्ट्रम था, करेक्ट। और साथ में इसने पूछा था कि आप जो है इसका एक मॉलिक्यूल है ना, C60 के एक मॉलिक्यूल से C60 के दूसरे मॉलिक्यूल का, किसी भी दो C60 मॉलिक्यूल के बीच का डिस्टेंस बताइए, मतलब ये एक C60 और ये एक C60, तो यहाँ सेंटर और यहाँ सेंटर, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये, ये डिस्टेंस, तो ये क्या हो गया टू आर मतलब डी हो जाएगा, तो ये डी का मान क्या है ये निकालने के लिए कहा था, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम को जानने से पहले जो है आपको ये जानना होगा कि FCC में ए, आ, क्या कहते हैं रेडियस Edge Length कैसे निकालते हैं और फिर आपका आ, क्या कहते हैं BCC में कैसे निकालते हैं, है ना। तो सिंपल सा है, सबसे पहले जो है हम दो दो साइड में दो को लेके चलते हैं, एक साइड में BCC और एक साइड में FCC, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के पहले कॉन्सेप्ट जान लीजिए, हो सकता है नेक्स्ट ईयर आपको FCC के बदले में BCC के बारे में पूछ ले, है ना। तो जैसे कि हम यहाँ पर आपको सबसे पहले FCC दिखाते हैं, है ना, ठीक है। जैसा मैंने कहा था कि ड्राइंग मेरा बहुत अच्छा नहीं है, तो जैसे ये एक मॉलिक्यूल हो गया, ये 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 ये, है ना, ये। अब क्या है, हर फेस में एक एक करके रहेगा, इसमें से सिर्फ ये फ्रंट वाला जो है उसको हम ले लेते हैं स्क्वायर, ये Edge Length दिया हुआ है ना, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है ये दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग जो है ये आ, क्या कहते हैं इसको ले लेते हैं और इसको ऐसे अरेंज करते हैं कि यहाँ पर फेस में एक है, ठीक है, ठीक है, अगर इसको ऐसे आगे बढ़ाएंगे तो ऐसे राउंड होगा, इसको आगे बढ़ाएंगे तो ऐसे राउंड होगा। मान लीजिए कि तीनों जो है इक्वल साइज में है, तो अब क्या है, यहाँ सेंटर से यहाँ तक का दूरी क्या हो गया आर, यहाँ से यहाँ तक का दूरी ये डायमीटर है तो ये आर और ये आर, टू आर, और यहाँ से यहाँ तक का दूरी भी आपका क्या है आर। ठीक है, तो कितना हो गया टोटल फोर आर हो गया, इसका जो डायगोनल जो डिस्टेंस है ये फोर आर हो गया। और यहाँ एज क्या है, ये भी ए है और ये भी हमारा ए है। हम क्या कर रहे हैं, edge length तो हमारा फिक्स है कि ए रहेगा, है ना, किसी क्यूब का सारा edge length ए रहेगा। लेकिन ये बिल्कुल आप देख सकते हैं कि जो ट्रिगोनोमेट्री में आपने पढ़ा था ना, तो अगर आपको ये वाला पार्ट निकालना होगा, मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, तो अगर आप आपको ए ए सी बराबर ए बी बराबर ए, ए नहीं बी डी बराबर सी डी इक्वल टू क्या है आपका ए है, है ना, नॉर्मल ए है, करेक्ट। अब क्या करना है आपको इसमें, देखिए ये सब बराबर हो गया। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, देखिए अब आपको क्या करना है, ए डी निकालना है ना, तो ये ऐसे निकालते हैं, नहीं निकालते हैं हम लोग क्या करते हैं, A D square equal to, है ना, ठीक है, स्क्वायर को हटा दीजिए, सीधे ए डी कर दीजिए, ए डी बराबर अंडर अंडर रूट यहाँ पर हो जाएगा आपका A C square plus C D square, है ना। ये ए डी निकालने के लिए हम लोग A C square plus A D square कर, सी डी स्क्वायर करेंगे, तो ए डी ए डी बराबर क्या आ जाएगा आपका, देखिए under root A C square क्या हो गया, ए स्क्वायर प्लस ये भी ए स्क्वायर, तो ये कितना हो गया आपका, ये हो गया आपका under root A square plus A square कितना आ गया आपका टू ए स्क्वायर, तो ए डी बराबर क्या आया आपका, ए बाहर में आ जाएगा और अंडर रूट टू, तो ये ए डी बराबर अंडर रूट टू आया आपका, ठीक है। तो जब भी आप निकालेंगे एफसीसी के फॉर्म में कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे तो ए रूट टू, यहाँ पर जैसे ये ए रूट टू निकाल के हम लोग सॉल्व करेंगे, लेकिन उसके पहले हम लोग पहले बीसीसी को मतलब बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक को देख लेते हैं। ये देखिए ये फेस सेंटर्ड है ना, तो फेस सेंटर्ड है मतलब कि किसी एक फेसेस को लिए और एक फेसेस को, क्योंकि जैसे यहाँ पर हम लोग खाली जगह दिखा देते हैं, यहाँ एक दिखा दिए फिर एक यहाँ लास्ट में दिखा दिए, बीच में गैप दिखा करके सेंटर में एक ले लिए, वैसा नहीं होता है, सारे मॉलिक्यूल एक दूसरे से टच्ड रहते हैं ना। तो यहाँ जैसे फेस में क्या है, ये टच्ड है, करेक्ट। तो जब टच है तो यहाँ हमको मालूम है कि यहाँ हाफ सर्कल है तो आर होगा, यहाँ पर पूरा सर्कल ही है तो आर टू आर होगा, और यहाँ पर आपका इस कॉर्नर में यहाँ पर सिर्फ आर होगा, करेक्ट। तो यहाँ से हमने फोर आर है ना, फोर आर। अब देखिए ये क्या हो गया आपका, यहाँ पर एक और चीज़ हम लोग कर सकते हैं, ए डी बराबर हमारा क्या है four R equal to A root two लिख सकते हैं, और फोर आर को हम लोग टू डी लिख सकते हैं, क्योंकि डिस्टेंस अगर आपको पूछा है तो टू डी लिख सकते हैं। तो टू डी इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा आपका टू डी बराबर फोर आर होगा, तो टू डी बराबर हो जाएगा ए रूट टू, और डी बराबर क्या हो जाएगा हमारा ए और यहाँ रूट टू और नीचे में पर भी हम अगर रूट टू लिखेंगे तो ऐसा लिख सकते हैं रूट टू और अंदर root two into root two, तो एक कट जाएगा, तो ये आ जाएगा क्या आपका डी बराबर ए बटे रूट टू। अब इस फॉर्मूला में बैठा के आप इजीली यहाँ पर निकाल सकते हैं ये ए का वैल्यू है ना। तो जैसे आप देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पर डी डिस्टेंस ही निकालना है ना, तो ए का मान क्या दिया हुआ है वन फोर पॉइंट वन फोर, ठीक है, और रूट टू, रूट टू का मान होता है वन पॉइंट फोर वन फोर, तो ये आपको दिख ही रहा है कि टेन टाइम्स है ना, तो इसको आप जब दस से ये करेंगे तो टेन, तो एग्जैक्टली आपका आंसर क्या आ जाएगा, डायमीटर क्या आ जाएगा टेन एंगस्ट्रॉम, है ना। मतलब एक, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट का डिस्टेंस जो है आपका ये क्या आ जाएगा टेन एंगस्ट्रॉम। समझ में आ गया? तो ये, ये, ये यही इस सवाल में पूछा था और इसका आंसर यही होगा, है ना। तो जो आपका इसका जो एन ए टी का रेंज दिया हुआ है वो nine point one, nine point nine zero से टेन पॉइंट वन जीरो दिया है। हो सकता है किसी का अगर यहाँ कैलकुलेट करने में या रूट टू का मान जिसे कैलकुलेटर में रखते हैं तो अगर वो डिवाइडेड बाई रूट टू करेंगे तो हो सकता है कुछ फ्रैक्शन में चेंजेस हो, लेकिन हम सिमिलरिटी के मतलब कि सिमिलरिटी के लिए हमने वन पॉइंट फोर वन फोर ही ले लिया ताकि फोर्टीन पॉइंट वन फोर के साथ डिवाइड होकर के टेन एंगस्ट्रॉम आ जाए, ठीक है। अब देख लेते हैं कि बीसीसी अगर रहा, मान लेते हैं इसी तरह का प्रॉब्लम कुछ रहा और पूछा कि बीसीसी में क्या होगा, ठीक है। जैसे कि अ, अ, अगर सोडियम क्लोराइड रहेगा तो वहाँ एफसीसी के बारे में पूछेगा, है ना। तो जैसे बीसीसी में अगर आप देखिए फिर से आप बनाइए यहाँ पर ये, है ना, इसको थोड़ा सा समझना होगा बीसीसी में कि यहाँ पर जो है फेस में कुछ नहीं रहता है ना, बॉडी सेंटर्ड में रहता है, ये हो गया, ठीक है। और साथ में क्या हो जाएगा आपका ये यहाँ सेंटर में देगा, है ना, तो सेंटर में दिया इन्होंने। अब ये सेंटर, अब देखिए क्या करना है आपको, इसको आप ले करके जो है, इसको नेक्स्ट स्लाइड में बनाते हैं, है ना, यहाँ पर फिर पूरा नहीं पड़ेगा। इसको ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये आपका फेस का नहीं है ना, तो इसीलिए थोड़ा सा आपको समझने की ज़रूरत है। दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और हमारा बॉडी में एक रहेगा, ये बॉडी में रहा। तो अब हम क्या करेंगे, इसको, इसको यहाँ से उठाएंगे, ठीक है। इसको, जो है हमको अब, अब देखिए फेस में कुछ नहीं है तो फेस का हम डायगोनली कुछ नहीं देखेंगे। अब हमको क्या करना होगा, क्यूब में इस कॉर्नर से, मान लेते हैं कॉर्नर लिख देते हैं वन टू थ्री फोर, है ना, फाइव सिक्स सेवन एट, वन और सेवन के बीच का डिस्टेंस देखना है। तो आपको क्या वन और सेवन के बीच में अगर हम एक लाइन को खींचेंगे इस तरह से, है ना। तो ये डिस्टेंस और जो वन और सिक्स के बीच में, वन और सिक्स के बीच में, ये सिक्स है आपका, जो कि एक ही फेस पे है, ये एक ही फेस पे है, लेकिन वन और सेवन अलग अलग फेस पे है। तो ये एज क्या है इसका, ए है, सारा एज आपका जो है ए ही है। तो वन और सेवन के बीच का डिस्टेंस और वन और सिक्स के बीच का डिस्टेंस सेम नहीं है ना, वन और सेवन के बीच का डिस्टेंस ज़्यादा है। और अब हमको वन और सिक्स के बीच का डिस्टेंस नहीं निकालना है, क्योंकि ये कौन सा है आपका बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक BCC है ना। तो वन और सेवन के बीच का डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, अब क्या करना होगा, इसका लेना होगा मान, इसका लेना होगा और इसका। तो बिल्कुल वैसा ही है, अगर मान लेते हैं कि अगर वन का आपका ये कॉर्नर, आप पहले बॉडी सेंटर का सेंटर का लिख लेते हैं, ये सेंटर का बना लिए और फिर ये वन का वन का लिख लिए, है ना, और ये आपका सेवन का लिख लिए, है ना। तो यहाँ से शुरू किए, ठीक है, फिर वही आर, यहाँ आर आर और ये आर, तो फोर आर ही हुआ, है ना, फोर आर ही हुआ। और ये ये इसको हम लोग कैसे निकालेंगे अब वो देखना है हमको। उसके पहले आपको क्या करना होगा, इस फेस को डायगोनली काटिए, है ना। जैसे वन और फोर के बीच का डिस्टेंस तो आपको पता ही है कितना आया था उधर में, ए रूट टू, है ना। तो वन और फोर और यहाँ पर फाइव और सेवन को इमेजिन कीजिए, है ना। तो इसको जस्ट ऐसे इमेजिन कीजिए कि वन और फोर और फाइव और सेवन को आपने कट किया, ठीक है। तो ये आपका बना ये, ठीक है, ये तो ये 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 बना आपका इस तरह से, नीचे भी ये बना। अब ये वन और सेवन के बीच का डायगोनली निकालना है, तो कैसे हो गया, एक आपको मिल गया वन और फोर, है ना, वन फोर, और फिर दूसरा आपका फाइव सेवन और एक फोर सेवन, है ना। तो आपको वैसे नहीं निकालना है, वन और फोर का हो गया ए रूट टू और फोर और सेवन का क्या होता है, ए होता है, क्योंकि edge length जो है वो ए है, तो आपको दो मिल गया। अब आपको ये डिस्टेंस आराम से निकाल सकते हैं, ये वाला जो वन और सेवन के बीच का जो आप ये डायगोनल निकालना चाहते हैं ये इजीली निकाल सकते हैं। क्या होगा, तो ऐसे कर सकते हैं वन सेवन, है ना, equal to under root one four का स्क्वायर प्लस फोर सेवन, है ना, फोर सेवन का स्क्वायर। तो इसको सॉल्व कीजिए, कितना आएगा, वन फोर वन फोर क्या था आपका ए, है ना, मतलब ए मतलब हो गया ये ए स्क्वायर, रूट टू था मतलब टू, है ना, प्लस यहाँ पर आपका ए स्क्वायर, ठीक है। अब इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व करेंगे तो क्या होगा आपका, A square A square two A square होगा और यहाँ पर टू है, सॉरी ए स्क्वायर टू और मतलब टू ए स्क्वायर और ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री ए स्क्वायर, है ना। तो इसका मतलब जो सेवनटीन हम कह रहे हैं, जो ये डायगोनल है वन और सेवन के बीच का दूरी, ये क्या आ रहा है आपका, ये आ रहा है आपका ए रूट थ्री। देखिए चेंज हो गया, ए रूट टू से ये ए रूट थ्री हो गया, है ना। तो जब ये डायगोनल का डिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा है, है ना, तब ये ए रूट थ्री आ गया, इसका आपका आ, क्या कहते हैं डिस्टेंस, है ना, वन से लेके सेवन तक का। और आपको मालूम है कि फोर आर बराबर क्या होता है, फोर आर बराबर हो गया आपका ए रूट थ्री इस केस में, बीसीसी के केस में, और यहाँ पर फोर आर बराबर टू डी लिख सकते हैं, तो ए रूट थ्री और डिस्टेंस हो गया आपका ए रूट थ्री बटे टू। तो ये फार्मूला से अगर बीसीसी रहेगा तो इस फार्मूला से आप उसका डिस्टेंस निकाल सकते हैं, करेक्ट। और अगर रेडियस का मान बोलेगा तो रेडियस का मान भी आप ऐसे ही निकाल सकते हैं। यहाँ पर ये फोर आर हो गया था ना, तो आर बराबर A root three by four हो जाएगा, है ना। तो जैसा बोलेगा आप उसी तरह उसको मॉडिफाई करेंगे। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, मुझे पता है, ये क्वेश्चन ये कि बीसीसी के केस में वो ए रूट टू हो गया फोर आर बराबर, वहाँ भी फोर आर था और यहाँ पर भी फोर आर है, लेकिन वहाँ पर आपका ए रूट टू हुआ और यहाँ पर ए रूट थ्री हुआ, है ना। ये डाउट आपके मन में आया, मुझे मत पता था ये आएगा। तो इसके लिए मैं आपको कह देता हूँ, वापस से आपको रेडियस रेशियो पढ़ना पड़ेगा, है ना, जो कि मैं अभी एक दो वीडियो लेक्चर के बाद मैं उसको ले रहा हूँ, या हो सकता है नेक्स्ट क्लास में ही प्रॉबेबली मैं उसको रेडियस रेशियो को ले लूँ। तो देखिए, जो बीसीसी, जो क्रिस्टल बीसीसी देगा वो एफसीसी नहीं देगा, क्योंकि यहाँ पर साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि किसका कैसा साइड है, वो साइज़ है वो उस तरह का लेटिस का निर्माण करता है ना। तो अगर अगर मान लेते हैं कि जो जैसे जैसे आपका सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड आपका क्या बना रहा था, एफसीसी, तो ये सोडियम क्लोराइड अगर एफसीसी बना रहा है तो वो कभी भी जो है बीसीसी नहीं बनाएगा, क्योंकि बीसीसी बनाने के लिए उसको क्या चाहिए, उसका साइज अलग होना चाहिए। मतलब बीसीसी के लिए क्या होगा, बॉडी जो है सेंटर में जो है हमको बिगर मॉलिक्यूल चाहिए, करेक्ट। लेकिन जो है इसीलिए जो है आप देखेंगे साइज एक फैक्टर कर जाता है। तो साइज मतलब देखिए आर क्या है, यहाँ पर आर फिक्स नहीं है, हर मॉलिक्यूल का आर अलग अलग होगा। अब मान लेते हैं सेंटर में सोडियम है उसका आर अलग होगा, अगर सेंटर में सीजियम है उसका आर अलग होगा, है ना, सेंटर में जिंक है उसका आर अलग होगा। तो यहाँ पर four R equal to A root two और ए रूट थ्री नहीं देखना है, आपको देखना है कि किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, है ना। तो एफसीसी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ए रूट टू होगा, और बीसीसी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ए रूट थ्री होगा, वो तो हमने कैलकुलेट करके ही निकाला है, है ना। तो ये रेडियस और ये आपका जो है edge length है, ये आपको आगे काम आएगा जितना तरह का प्रॉब्लम है। तो जो अभी मैंने प्रॉब्लम सॉल्व किया वो आपका जो है जैम IIT-JAM 2020 में पूछा था, और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि लोग मतलब वैल्यू भी कैसे देते हैं, देखिए मतलब सीधे दे दिया है 14.14, है ना, ताकि आपको कैलकुलेशन के लिए ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़े। और रूट टू का मान भी कितना होता है 1.414, तो ईजिली डिवाइड कीजिए और 10 लेकर के आइए, है ना, तो 10 आपका आंसर हो जाएगा। तो इसी तरह से ये सारे प्रॉब्लम्स को आप सॉल्व करेंगे, लेकिन वही है कि आपको कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है। तो अब हम छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट का वीडियोस बनाते रहेंगे, है ना। तो आपको जानने के लिए और देखने के लिए आपको मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेगा, है ना, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो है बेल आइकन को दबाइए, ताकि आपको ऑटोमेटिकली जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको इमीडिएटली इंफॉर्मेशन मिल जाए कि नया कॉन्सेप्ट आ गया है, करेक्ट। और उसके बावजूद भी अगर आपको लगता है कि कोई एक कॉन्सेप्ट है जिस पे आपका नहीं बन रहा है वीडियोस मतलब क्लासेस, तो आप क्या करेंगे, आप हमको वो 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 कॉन्सेप्ट के बारे में कमेंट सेक्शन में देंगे, या फिर मेरा हर वीडियो के नीचे एक WhatsApp नंबर रहता है, उस WhatsApp में भी आप भेज सकते हैं, ठीक है, कि आप जो है इस कॉन्सेप्ट पे वीडियो बना दीजिए, है ना। और ऐसे हमारा एक टेस्ट सीरीज चल रहा है, है ना, इसमें हम लोग 45 टेस्ट दे रहे हैं, जो कि एग्जैक्टली जैम का जो आपका जो विंडो है बिल्कुल वैसा ही है, वर्चुअल कैलकुलेटर सारा चीज़ है, ईच क्वेश्चन में कितना टाइम लग रहा है वो भी आप देख सकते हैं ना, मतलब आप अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं। इस लॉकडाउन में तो आप फिजिकल कोचिंग जा नहीं सकते हैं, और ऑनलाइन कोचिंग में आप देख सकते हैं हर जगह फिर वही मनमानी शुरू हो गया, जो प्राइस आपका ऑफलाइन का है वही चार्ज करने लगा, लेकिन हमारे यहाँ पर जो है बिल्कुल ही कम प्राइस में जो है आप आ, सारे टेस्ट पेपर अटेम्प्ट कर सकते हैं। हम स्टडी मटेरियल भी आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, तो आप जो है हमारा ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए Gchem Classes, और फिर उसके बाद आप उसमें इनरोल कर लीजिए। वहाँ कहिए IIT-JAM के लिए हम आपको बैच में ऐड कर देंगे। आप एक दो टेस्ट पेपर दे सकते हैं, है ना, दे करके देखिए, आपको खुद ही अच्छा लगेगा कि हाँ ये बिल्कुल ही जैम की तरह ही है, मतलब आपको एग्जाम हॉल की तरह लगेगा। और हम सजेस्ट करेंगे कि मोबाइल में करना है कीजिए, बट अगर लैपटॉप से आप करेंगे तो आपको बिल्कुल ही लगेगा कि आप जैम का एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है। Okay, thank you.